सरकार की और से कल जो लॉकडाउन घोशित हुआ है उसमें सरकार ने जो पैकेज दिया है ये एक प्रकार से बरगल आने वाली बात है क्योंकि सरकार ने 3300 करोड रुपिया कोविड से युद्ध के लिए जो कुछ आवंटित किये है ये रेगिलर बजेट में जब बजेट अन इफ्रस्ट्रक्चर खड़ा करदा है उसके लिए कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है और उसका कोई रोड मैप ये सरकार की और से नहीं दिया गया है इसके साथ साथ सरकार ने आदिवासियों को जो 2000 रुपे देने की बात किये पिछले साल से जो उनका 4000 रुपे का अन सरकार से पेंचन आती है उसको ही हम एडवांस में देंगे इतना ही सरकार ने यहाँ पर आया फिर जो अनन सुरक्षा में आते नहीं यह देना चाहिए। हा Agora करें सरकार को में कुछ भी कहा ही मिर्वह का स्रूंद वारे में सरकार के और से कुछ भी कहा है स्ट्रीट वेंडर सब्सक्राइब हो यह बहुत सीमित ऐसे लोगों तक पोचने वाला है क्योंकि उसका रेजिस्ट्रेशन ही नहीं है तो कुल मिलाकर लॉक्डाउन के नाम पर महाराष्ट्र में सरकार ने जिस प्रकार से लोगों को अलग अलग घटकों को मदद करनी चीए थी कोई मदद सरकार के और से नहीं की गई है इसका बहुत गलत परिणाम महाराष्ट की जनता पर होगा लॉक्डाउन करने की भले ही आवशकता हो या कड़े अनुवन लगाने की आवशकता हो लेकिन उसके साथ-साथ बदद करना यह सरकार की जिम्मेवारी है सरकार इसमें पूरी तरीके से फ